क्या दिनेश लाल यादव निरहुआ, क्या मनोज तिवारी, क्या पवन सिंह और क्या अब खेसारी लाल की राजनीति में एंट्री होगी? क्या खेसारी लाल भी अब भोजपुरी इंडस्ट्री को छोड़कर राजनीति में अपनी किस्मत को आजमाते हुए नजर आएंगे? नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Khesari Lal Lok Sabha चुनाव के बीच में सक्रिय नजर आए, किसी पार्टी के साथ तो नहीं जुड़े, लेकिन अपने भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़े हुए कई स्टार के लिए प्रचार प्रसार करते हुए भी देखे गए। पवन सिंह जब काराकाट से निर्दलीय चुनावी मैदान में उतारे गए तो खेसारी लाल उनके समर्थन में आए। खेसारी लाल ने उनके लिए प्रचार प्रसार भी किया। खेसारी लाल यहीं तक नहीं थमते हैं, उत्तर प्रदेश में निरहुआ के समर्थन में भी प्रचार करते हुए नजर आते हैं। अब हाल ही में खेसारी लाल की मुलाकात समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ होती हुई नजर आई और ये तस्वीर के माध्यम से अखिलेश यादव ने खुद ट्वीट करते हुए ये कहा कि ये मुलाकात अनौपचारिक तो है, लेकिन इसके कई मायने निकाले जाते हैं। अब ऐसे में कहा जा रहा है कि विधानसभा चुनाव नजदीक है और उत्तर प्रदेश में वैसे ही 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। खेसारी लाल की मुलाकात अखिलेश यादव से क्या ये दर्शाती है कि सपा का दामन थामने वाले हैं खेसारी लाल? खेसारी लाल को लेकर अखिलेश यादव एक बड़ा ट्वीट करते हुए नजर आते हैं, जो स्क्रीन पर आपको दिख भी जाएगा। जैसे ही अ, अखिलेश यादव ये ट्वीट करते हैं, तस्वीर साझा करते हैं, उसके फौरन बाद ही खेसारी लाल का ट्वीट भी सामने आ जाता है, ये भी आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, जिसमें अखिलेश यादव की तारीफ करते हुए नजर आते हैं। अखिलेश यादव से मुलाकात को लेकर उनका ये कहना है कि फिल्मों से जुड़ी हुई मुद्दों पर मुलाकात नहीं है, ये मुलाकात कई और रूप में देखी जा रही है। मुलाकात को लेकर अभी सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार खेसारी लाल और अखिलेश यादव की मुलाकात क्या उपचुनावों में कोई बड़ा फैसला यहां पर सपा की तरफ से लिया जा सकता है? वैसे ही समाजवादी पार्टी का प्रदर्शन इस बार के लोकसभा चुनाव में बेहतर साबित होता हुआ नजर आया। 37 सीटें यहां पर दर्ज अखिलेश यादव की पार्टी ने की। अब क्या खेसारी लाल समाजवादी पार्टी का दामन थामते हुए नजर आएंगे? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।